गोल आपका, ड्रीम हमारा, welcome to Electrical Mela. Welcome students, इस वीडियो लेक्चर में हम electric braking के कंसेप्ट को समझेंगे और ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मशीन में भी और यूटिलाइजेशन के सब्जेक्ट में भी, क्योंकि यूटिलाइजेशन में ये फाइव टू टेन मार्क्स का पूछा जाता है। यूईपी के चैप्टर वन में ये टॉपिक जो है आपका इंक्लूडेड है। तो electric braking से पहले हम ब्रेकिंग को समझ लेते हैं। ब्रेकिंग का मतलब होता है कि मोटर को आप स्टॉप करो या कंट्रोल करो, मतलब मोटर की जो स्पीड है अगर उसको आप कंट्रोल करते हो या मोटर के स्पीड को कम करते हो या उसको स्टॉप करते हो, तो ये तीनों ही किस कैटेगरी में आते हैं, ब्रेकिंग की कैटेगरी में आते हैं। ब्रेकिंग हम अपने डिज़ायर्ड एप्लीकेशंस के लिए यूज़ करते हैं। ये अल्टीमेटली करते क्या है, स्पीड को रिड्यूस कर देते हैं। जनरली ब्रेकिंग को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, पहला जो है मैकेनिकल ब्रेकिंग और दूसरा Electrical braking. तो अभी इस वीडियो लेक्चर में हम Electrical braking के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन मैकेनिकल ब्रेकिंग के बारे में भी मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। मैकेनिकल ब्रेकिंग में ब्रशेस होते हैं, है ना, जो ब्रश क्या करते हैं कि जो पहिए होते हैं मोटर के या जो भी मोटर के जो रोटेटिंग पार्ट्स होते हैं या व्हीकल के जो रोटेटिंग पार्ट्स होते हैं वहाँ पे लगाए जाते हैं और ये उसके साथ घिसते हैं, फ्रिक्शन करते हैं और फ्रिक्शनल फोर्स लगा करके व्हीकल का स्पीड कम करते हैं या मोटर का स्पीड कम करते हैं। तो मैकेनिकल ब्रेकिंग फ्रिक्शन पर बेस्ड है, जिसको हम लोग अभी इस वीडियो में नहीं देखेंगे। हम देखेंगे Electrical braking को। तो Electrical braking कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग हो जाता है क्योंकि ये फ्लक्स और डायरेक्शन ऑफ टॉर्क से रिलेटेड है। अगर मोटर के कोई मोटर है मान लो, और मोटर किस डायरेक्शन में घूम रहा है, काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, इसका जो फ्लक्स है वो भी इसी डायरेक्शन में रोटेट करेगा और इसका जो टॉर्क है वो भी इसी डायरेक्शन में लगता है। लेकिन मान लो कि मोटर का जो रोटेशन है, उसकी जो मतलब स्पीड है ओमेगा, उसका रोटेशन काउंटर क्लॉकवाइज ही है, लेकिन हमने किसी तरीके से इसके अंदर जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है उसकी डायरेक्शन को हमने चेंज कर दिया और वो डायरेक्शन अब हो गया क्लॉकवाइज। इसके कारण क्या होगा कि ये जो टॉर्क है ये क्या करेगा, जो मोटर का जो इनर्शिया टॉर्क है इसको क्या करने की कोशिश करेगा, कम करने की कोशिश करेगा, या ये जो ओमेगा स्पीड है इसको क्या करने की कोशिश करेगा, रिड्यूस करने की कोशिश करेगा और उस रोटेशन जो हो रहा है मोटर का उसको क्लॉकवाइज बनाने की कोशिश करता है। तो इसका जो मेन कंसेप्ट है electric braking का वो ये है कि किसी भी तरीके से आपको क्या करना है, मोटर का जो टॉर्क है उसका डायरेक्शन को चेंज करना है, साथ में जो फ्लक्स है उसके डायरेक्शन को चेंज करना है।
तो जो फ्लक्स है उसका जो डायरेक्शन है ये हमेशा हम करंट के डायरेक्शन से डिफाइंड होता है। अगर हम करंट के डायरेक्शन को चेंज कर देते हैं तो फ्लक्स का डायरेक्शन भी ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है, मतलब रिवर्स हो जाता है। और अगर फ्लक्स का डायरेक्शन रिवर्स हो जाता है तो मोटर का जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है वो भी रिवर्स हो जाता है, जिससे मोटर का स्पीड कम होने लगता है और मोटर रेस्ट पर आ जाता है। तो Electrical Braking में हम तीन डिफरेंट मेथड्स पढ़ेंगे जिससे कि करंट का रिवर्सल किया जाता है, यानी कि फ्लक्स का रिवर्सल, मतलब कि मोटर टॉर्क का रिवर्सल किया जाता है। अल्टीमेटली हमको टॉर्क का ही डायरेक्शन चेंज करना है, लेकिन टॉर्क का डायरेक्शन चेंज करने के लिए हमको ये सब टेक्निक्स यूज़ करनी पड़ती है, जिनके नाम हैं रीजनरेटिव ब्रेकिंग, प्लगिंग और डायनेमिक ब्रेकिंग। तो सबसे पहले चलते हैं हम अपने पहले टाइप पर, जो कि है रीजनरेटिव ब्रेकिंग। रीजनरेटिव ब्रेकिंग में हम क्या करते हैं कि जो मोटर का स्पीड है, मोटर का रोटेशन स्पीड मान लो एन एम है, इसको हम बढ़ाते हैं सिंक्रोनस स्पीड से। अगर मोटर के घूमने की speed N M synchronous speed N S से ज़्यादा हो जाती है, उस केस में हमारा जो मोटर है वो मोटर से हटकर क्या बन जाता है, जनरेटर बन जाता है। और जनरेटर, जैसा ही आपको पता है कि जनरेटर एब्जॉर्ब नहीं करता, जनरेटर क्या करता है, पावर सप्लाई करता है, जिसकी वजह से जो हमारा करंट का डायरेक्शन मोटर की कंडीशन में था उससे बदल करके जनरेटर की कंडीशन वाला हो जाता है। इसका मतलब ये इस स्पीड के चेंज से क्या होता है कि हमारा जो करंट है उसका डायरेक्शन रिवर्स हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो टॉर्क है मोटर का वो भी रिवर्स हो जाता है। और जो रिवर्स टॉर्क है वो मोटर की स्पीड को कम करने की कोशिश करता है, जिससे ब्रेकिंग हमको ब्रेकिंग होने का एहसास लगता है। हमारा जो मोटर है वो उसका जो स्पीड है वो रिड्यूस होने लगता है। जनरली इस रीजनरेटिव ब्रेकिंग को यूज़ करते टाइम हम क्या करते हैं कि जो मोटर की स्पीड है उसको सिंक्रोनस स्पीड से भी ज़्यादा बढ़ाते हैं, जिसके कारण हमारा जो मोटर है वो डेंजरसली हाई स्पीड पर वर्क करने लगता है, जिसके कारण हमारे मोटर के जो मैकेनिकल पार्ट्स हैं वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं या उसमें डैमेज सडनली हो सकता है। इस चीज़ से बचने के लिए हम जो सोर्स यूज़ करते हैं मोटर में वो वेरिएबल फ्रीक्वेंसी सोर्स यूज़ कर रहे हैं। वेरिएबल फ्रीक्वेंसी सोर्स को यूज़ करने से हम सिंक्रोनस स्पीड की वैल्यू को कम रख सकते हैं, मतलब कि सब सिंक्रोनस स्पीड पर भी रख सकते हैं, जिसके कारण ये रीजनरेटिव ब्रेकिंग करना बहुत आसान हो जाता है और इससे मैकेनिकल पार्ट भी डैमेज नहीं होते। दूसरा जो हमारा टाइप है वो है plugging type braking. Plugging type braking में हम क्या करते हैं कि जैसे मान लो ये हमारा एक मोटर है, जिसमें सप्लाई है ऊपर प्लस नीचे माइनस, और इस फील्ड में करंट फ्लो हो रहा है और मोटर में करंट फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में। तो अगर हम इस सप्लाई टर्मिनल को क्या कर दें, चेंज कर दें, इस तरीके से चेंज कर दें, तो मोटर में फ्लो होने वाला करंट है वो भी चेंज हो जाता है। तो मोटर का डायरेक्शन, सॉरी, जो करंट का डायरेक्शन इस तरीके से था, ये क्या हो जाएगा, अप साइड हो जाएगा, जिसके कारण जो टॉर्क प्रोड्यूस होता है मोटर में वो भी चेंज हो जाता है और फिर ब्रेकिंग होती है। तो इस तरीके से प्लगिंग का कंसेप्ट भी आप समझ गए कि जो टर्मिनल है सप्लाई के उसको क्या करना है, रिवर्स करना है, तो डायरेक्टली प्लगिंग से ब्रेकिंग हो जाती है। नेक्स्ट जो हमारा टाइप है वो है डायनामिक ब्रेकिंग। डायनामिक ब्रेकिंग बहुत इंटरेस्टिंग टाइप है। इसमें हम क्या करते हैं, पहले हम लोग रनिंग कंडीशन पर, इसमें ध्यान रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रनिंग कंडीशन पर इसको यूज़ करते हैं। रनिंग कंडीशन पर क्या होता है कि जो वोल्टेज होता है सप्लाई वोल्टेज, उसको हटा लिया जाता है और उसकी जगह पर एक ब्रेकिंग रजिस्टर लगा दिया जाता है। जब ऐसा हम करते हैं तो जो सप्लाई वोल्टेज से जो करंट मोटर में जाता होता है उसका डायरेक्शन क्या है, मोटर की तरफ होता है, वो बदल कर जैसे ही हम क्या करते हैं वोल्टेज की जगह पे एक ब्रेकिंग रजिस्टर लगाते हैं तो मोटर में जो करंट आ रहा है उसका डायरेक्शन चेंज हो जाता है और वो मोटर से बाहर की ओर फ्लो होने लगता है, जिसके कारण जो मोटर में टॉर्क जनरेट होता है या प्रोड्यूस होता है उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है और जिसके कारण हमारा जो मोटर है वो स्पीड रिड्यूस करने लगता है। स्पीड रिड्यूस होने से धीरे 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 वो आकर के स्टॉप हो जाता है। इस तरीके से डायनेमिक ब्रेकिंग अप्लाई किया जाता है। जैसा कि मैंने यहाँ पे कुछ इक्वेशंस बनाए हैं कि जो आर्मेचर करंट पहले था वो क्या था, V minus back E M F divide by R A. अब रनिंग कंडीशन पर हम अगर V को हटा लें तो ये हो जाएगा जीरो और अल्टीमेटली हमारे पास आ जाएगा E B R A divide by R A plus R B, क्योंकि हमने क्या किया, वोल्टेज तो हटाया ही, साथ में ब्रेकिंग resistance को भी जोड़ दिया है, जिससे हमारे सर्किट का resistance बदल जाता है, R A plus R B हो जाता है और ई बी लग जाता है, जिसके कारण हमारा जो करंट है आर्मेचर करंट वो निगेटिव हो गया। इसका मतलब कि करंट का डायरेक्शन चेंज हो जाता है और करंट का डायरेक्शन चेंज होने से मोटर टॉर्क भी रिवर्स हो जाता है और स्पीड डिक्रीज़ होने लगती है। इस तरीके से ब्रेकिंग लगती है। तो हमने इस लेक्चर में तीन ब्रेकिंग मेथड को पढ़ा है। पहला रीजनरेटिव ब्रेकिंग, दूसरा डायनेमिक ब्रेकिंग और तीसरा है हमारा प्लगिंग। इस तरीके से हमने तीन ब्रेकिंग मेथड्स को देखा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसको लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलेंगे और आपका इलेक्ट्रिकल का कंसेप्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। कोई डाउट हो, क्वेरी हो या कुछ पूछना हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, हम कमेंट का भी जवाब देंगे। Thank you.